हेलो friends, welcome back to my यूट्यूब channel study with Chandan. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को विधा किसे कहते हैं, आखिर विधा को हम पढ़ते क्यों हैं, आखिर विधा है क्या, तो आइए हम इस विषय पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो विधा किसे कहते हैं, इसके संक्षिप्त रूप से परिभाषा जान लेते हैं, क्योंकि आप लोगों ने अपनी मोटी-मोटी किताबों में बहुत सी लंबी-लंबी परिभाषाओं को पढ़ रखा है, लेकिन हम यहाँ पर रटाने नहीं आए हैं, आपको हम समझाने आए हैं कि विधा है क्या। नहीं तो आप लोगों ने किताबों में तो पढ़ा ही होगा लंबी लंबी परिभाषाओं को, लेकिन हम लंबी परिभाषाओं को कतई समझाने नहीं आए हैं। हम यहाँ पर आप सभी लोगों को केवल संक्षिप्त रूप अच्छा ज्ञान देना चाहते हैं। तो विधा किसे कहते हैं? तो लेखक या कवि, यानी जो लेखक या कवि होते हैं वे अपने मन के भावों एवं विचारों को जिस रूप में व्यक्त करता है वह उसकी विधा कहलाती है। मित्रों, कुल मिलाकर कहने का मतलब यही है, क्या मतलब है? अरे मतलब यही है भैया कि लेखक या कवि जो होते हैं वे अपने मन के भावों एवं विचारों को जिस रूप में व्यक्त करना चाहते हैं, जैसे कोई लेखक या कवि है वह कहानी के रूप में अपने मन के भावों एवं विचारों को लिखना चाहता है, व्यक्त करना चाहता है, नाटक के रूप में व्यक्त करना चाहता है, संस्मरण के रूप में व्यक्त करना चाहता है, जिस रूप में भी वह लेखक या कवि व्यक्त करना चाहता है वही उसकी विधा कहलाती है। जैसे किसी लेखक या कवि ने अपने मन के भावों एवं विचारों को कहानी के रूप में व्यक्त किया, तो वह कहानी क्या है? वह कहानी उस लेखक के मन के भावों विचारों की विधा हो गई। कहानी क्या है? एक विधा हो गई। तो विधा किसे कहते हैं, आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे कि लेखक या कवि अपने मन के भावों एवं विचारों को जिस रूप में व्यक्त करता है वह उसकी विधा कहलाती है। दोस्तों, हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट अवश्य करिए तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को समय-समय पर और अच्छी-अच्छी नई-नई वीडियो मिलती रहें। तब तक के लिए जय हिंद।